नमस्कार दोस्तों मेरा नमें प्यूश आप देखे तो कुशनार भारत पाकिस्तान के सिंध में वो सिंध जो भारत के जंगन मन का एट लिस्ट तो हिस्सा है ही अभी और कभी भारत का भी हिस्सा हुआ करता था पूरा का पूरा पाकिस्तान और जो गरफी पे जाएंगे तो अभी बहुत दूर तक बात जाएगी खैर वहाँ पे पूजा कुमारी ओड नामक लड़की हिंदू लड़की को कनवर्ट करने की किडनैप करने की कोशिश की गई उस कोशिश को वो नाकामयाब करना चाहती थी उसमें भागने का प्रयास किया और उसको सड़क पे सरयाम गोल भी मारके उसकी हत्या कर देगे हत्या करने वाला व्यक्ति उसको कनवर्ट करना चाहता था इसलाम में और फिर उससे विवाग करना चाहता था और जब उसका अपोस के लड़की ने तो जाएट से बात है एक एल जली निकलता है अब आपको लग रहा हूं कि क्या ऐसा हो गय पाकिस्तान में ये डे टुडे एक अक्टिविटी है जब भारत का वो हिस्सा था तो वो पाकिस्तान सिर्फ इसलिए मांगा गया था कि यहां के कुछ लोगों को बहुत बड़ी तादाद के कुछ लोगों को हिंदुओं के साथ रहने में आपत्ती थी तो पूछा गया किसको किसको है तो बहुत बड़ी तादाद में लोगों को थी और उन्होंने चुना जैसे आज से लोग कहते हैं कि हम ने चुना कि हम यहां रहेंगे तो ऐसे उन्होंने चुना कि हम यहां नहीं रहेंगे हम यहां रहें नहीं पाएंगे हमें अलग जगे आज की सेनेर्यू में अगर आप देखें टेक्निकली क्या होता है तो अगर आप कहीं नहीं रहना चाहते हैं तो आप उठके चले जाते हैं आप यह नहीं कहते हैं कि हमें उसी जगे अपने ही हिस्से में से वो जगें हमें दो नहीं ऐसा होता नहीं है देश के context में ऐसा होना नहीं चाहिए और हो भी नहीं सकता आज की देश में कोई ट्राइ कर ले आज की date में कोई कह दे कि हमें इस particular region में पुरा वो land अपना चाहिए जैसे south से कई बार आते हैं कि Christian land घोसित कर दिया जाए द्रवड लैंड घोसित कर दिया जाए तमाम चीज़े कही जाती है Christian community की तरव से कहा जाता है कई बार एक बार मैंने इस पर वीडियो बिनाई है और कई बार Islamic cleric भी कह चुके हैं कि हमें एक separate country जाई है तो ऐसा होना ने चाहिए इस बात को रखने से मेरा यह मतलब था कि पाकिस्तान हो बांगलादेश हो अफगानिस्तान हो इन ज करती पर जब इस्लाम के कब्जा हो जाए तो वह अफगानिस्तान पाकिस्तान बांगलादेश और तमाम ऐसी जगहें बन जाती हैं जहां पर इनका वह सेक्लोरिजम नहीं चलता जो सेक्लोरिजम इनको भारत के अंदर चाहिए होता है जो constitution नहीं यहां चाहिए होता है वह व बेकूब बन जाती है लव जिहाद हो जाता है तो लड़की कटी हुई पाई जाती है सूटकेस में पाई जाती है यह दोनों तरफ हो रहा है ऐसी घटना है आपको मंगलादेश में मिलेंगी ऐसी घटना है आपको बंगाल में मिलेंगी तो यह सब कोई आम बात नहीं है की पॉलिटिक्स करते हैं पिछणों की पॉलिटिक्स करते हैं उनको क्यों नहीं इस बात की चिंता है कि कहीं ना कहीं कोई हमारे जात वाला प्रताडित हो रहा है अब अगर इसको एक अंब्रेला में देखें तो हिंदू को यहां के हिंदू को आपत्ति क्यों नहीं हो रही है इंडिया को ऐसा नेशन, हिंदू नेशन उसको आपत्ति क्यों नहीं हो रही है यहां किसी वेक्ति को so-called जैसरी राम के नारे पे मार दिया जाता है, ऐसा कहा जाता है अफवा फैलती बस, इसकी पूरी सच्चाई यह नहीं है कि सिर्फ नारा लगवाने के लिए मार दिया गया वो बात UN तक पहुँच जाती है और हिंदू कम्यूटी को बदनाम किया जाता है, भारत को बदनाम किया जाता है लेकिन पाकिस्तान में जो हो रहा है जो दिल्ली में हो रहा है जो भारत में हो रहा है, जो बांगलादेश में हो रहा है, अभी हाली में मंदिर पर टैक हुआ, कितना किलिंग, फिलिंग, सब कुछ हो रहा है, दंगे हो रहे हैं, इस बात पर पूरी global community शानत है, क्योंकि भारत को globally एक हिंदू nation रिकूनाईज नहीं किया जाता है, दुनिया अगर कहीं Christian देश है, तो सब को acceptable है, और बहुत सारे हैं, दुनिया में कहीं Islamic countries हैं, तो उनका एक पूरा group है, बहुत बड़ी आबादी में है, 56 पतान कितने हैं, तो उन्हें भी accept किया आता है, उनके religious country के basis पे, लेकिन अगर जहां बात उड़ जाए, जिस भारत के दो हिस्स अगरे हिंदू राष्ट है, उसी point पे हिंदू राष्ट बन गया जब पाकिस्तान एक Islamic nation बन गया, technically भी, logically भी, और होना भी यहीं चाहिए, जिस दिन ऐसा होगा, तो इंडिया भी, जब आवाज उठाएगा, हिंदू के प्रती, तो उसकी सुनी जाएगी, अभी क्या एक secular पेजामे में बंधा हुआ है, और लोग इसका फायदा उठाते हैं, मैं चाहता हूँ, इस लड़की की बात दबनी नहीं चाहिए, ग्लोबल लेवल तक जानी चाहिए, यहीं अमेरिका, अभी हाली में, उसने मेयानमार में, रोहिंग्या मुसल्मानों के साथ जो हुआ, उस नहीं किया गया, यह कैसा पाखंड है, यह कैसी politics of appeasement है, मैं चाहता हूँ, जो जनता देख रही है, अटलिस्ट, वो अपनी आखें ना बंद करें, शुदरमुर्ग की तरह अपनी गर्दन जमीन में ना गड़ाये, सच्चाई से ना भागे, और unity दिखाये, और पाकिस्ता जिस Islamic country में हिंदू के खिलाफ अत्याचार होरा, बेटियां मर रही है, सिर्फ अपने हिंदू होने पर मर रही है, अपने हिंदू तो को बचाने के लिए मर रही है, कनवर्ट ना होने के लिए मर रही है, क्या भारत में रह रहा हिंदू समाज, unity दिखा के उनके लिए stand नही जरी घटना नहीं होगी और हिंदू हां बचे ही कितने हैं इन सब घटनाओं के लिए आप अगर आज कुछ नहीं करेंगे तो परिशान मत हुए कुछ टाइम बाद यह होना ही बंद हो जाएगा क्योंकि तो लाइक और शेट ठोक दीजिए पांचेजार लोड़े दिख जाना चाहिए यह चार हजार के मैं आपे नहीं खड़ा हूँ पुरा साल मेहनत करता हूँ आपके लिए बिटा